पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो हमारे youtube channel को और बेल आइकन को दबाओ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको YouTube से रिलेटेड एक ट्रिक बताने वाला हूँ। अगर आपने अपना YouTube channel अभी-अभी बनाया है और अब आप चाहते हैं कि आपका YouTube channel YouTube search में आए, तो इसके लिए आपको अपने YouTube channel के लिए keywords को ऐड करना पड़ेगा। पर आपको नहीं पता है कि keywords को ऐड कैसे करना है तो don't worry, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल से ही youtube channel के लिए keyword kaise add कर सकते हैं। तो चलिए हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि youtube channel के लिए keywords को kaise add किया जाता है। दोस्तों जैसा कि हम अपने मोबाइल से ही youtube keywords को ऐड करने वाले हैं, तो इसके लिए हमें सबसे पहले कोई ब्राउज़र यूज़ करना पड़ेगा। मैं यहाँ पर गूगल क्रोम ब्राउज़र का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको लिखना होगा यूट्यूब डॉट कॉम, ओके। तो जैसे ही आप यूट्यूब डॉट कॉम लिखते हैं तो यूट्यूब का पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले राइट साइड में यहाँ थ्री डॉट्स होते हैं, यहाँ पर उस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद में आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद डेस्कटॉप साइट्स पर क्लिक कर देना है या टिक मार्क कर देना है। तो इससे क्या होगा कि आपका जो यूट्यूब है वो डेस्कटॉप साइट में खुल जाएगा। अब आप इसको जूम करिए और जूम करके ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ लोगो है। अगर ये नहीं आ रहा और यहाँ साइन इन का ऑप्शन है तब साइन इन पर क्लिक करके अपने उस जीमेल आईडी से लॉगिन कर लीजिए जिससे आपने अपना youtube channel बनाया है, ठीक है। अब जैसे मेरा ऑलरेडी लॉगिन है तो यहाँ पर लोगो दिख रहा है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। अब क्लिक करने के बाद में आपको जूम इन करके दिखा रहा हूँ। अब क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको तीसरे नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा यूट्यूब स्टूडियो का। तो आपको इसको एक नए टैब में खोलना। अगर इसी में खोलेंगे और आपके इसमें यूट्यूब स्टूडियो ऐप है तो ये वहाँ रिडायरेक्ट हो जाता है, इसलिए इस पर क्लिक करके होल्ड करना है और ओपन इन न्यू ग्रुप या फिर न्यू टैब में खोल लेना है। जैसे ही ऐसा करेंगे तो नए टैब में जाना होगा। अब नए टैब में जाने के बाद कुछ इस तरह का दिखेगा यूट्यूब स्टूडियो। तो यहाँ पर सबसे नीचे लेफ्ट साइड में सेटिंग्स का ऑप्शन होगा, ठीक है। तो इस सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में एक पॉपअप खुलता है। यहाँ पर आपको ये जो सेकेंड ऑप्शन है चैनल का, इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो अब यहाँ देख सकते हैं जैसे कि मेरे चैनल का नाम पहले कुछ और था तो मैंने वो keywords ऐड कर रखे थे, तो मैं यहाँ पर इन सभी keywords को पहले हटा देता हूँ, ठीक है। तो जैसा कि मैंने यहाँ पर ये सारे keywords हटा दिए हैं, तो ये कुछ इस तरह का बॉक्स होगा। तो यहाँ पर आपको keywords dalna hai. अब keyword डालते वक्त ये बात याद रखना है कि आपका जो चैनल है उस नाम के keyword dalna hai, ताकि जब भी आपका कोई चैनल का नाम सर्च करे तो वो सर्च में दिखे। जैसे कि मेरे youtube channel का नाम है एम एल नेटवर्क्स, ठीक है, तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो अब मैंने अपने youtube channel के लिए यहाँ पर keyword डाल दिया। आप देख सकते हैं मैंने अपने youtube channel का नाम अलग-अलग तरह से यहाँ लिख दिया है, M L network, M L network, ऐसे करके अलग-अलग तरह से। जब ये हो जाता है तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए कहीं पर भी, और ये कुछ इस तरह का हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं ये keywords ऐड हो चुके हैं। तो अभी सिंपली हमको इसको सेव करना होगा। अब जैसे ही हम सेव करते हैं तो keyword ऐड हो जाते हैं। अब आपको कुछ दिनों के लिए वेट करना होगा। जैसे ही कुछ दिन हो जाएंगे, दो चार दिन जो भी, उसके बाद होगा क्या कि इस नाम से अगर कोई भी YouTube पर सर्च करेगा तो आपका चैनल सर्च में दिखने लगेगा। तो दोस्तों यही तरीका है youtube channel par keywords को ऐड करने का। एकदम आसान है, आप मोबाइल से भी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन फिर भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। और हाँ यार, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तभी तो अपना चैनल चलेगा ना, इसलिए फटाफट से सब्सक्राइब जरूर मारना। तो चलिए मैं अब आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में एक और नई ट्रिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।